नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम चंदन कुमार और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Crack Ncert पे। दोस्तों, जैसा कि हमारा पहला पार्ट बना था nationalism in Europe में, तो हम लोगों ने उस आ, उस वीडियो में डिस्कस किया था कि कैसे यूरोप जो पहले छोटे छोटे टुकड़ों में बटा हुआ था अब एक बड़े बड़े नेशन में बदलना स्टार्ट किया। फिर हम लोगों ने इस बात पर डिस्कस किया था कि France में राजा को कैसे हटाया गया, मोनार्की सिस्टम कैसे हटाया गया। इसके पहले सभी लोगों को ऐसा लगता था कि मोनार्की सिस्टम को हटाया नहीं जा सकता, पर France वालों ने पूरा राजा को मारकर हटा ही दिया इस मोनार्की सिस्टम को और वहाँ डेमोक्रेसी ला दिया। ठीक है, हम लोगों ने ये देखा था कि nationalism कैसे बढ़ा धीरे धीरे। फिर हम लोग आज बात करने वाले हैं इस टॉपिक पे कि कैसे Napoleon राजा बना France का, ठीक है, रूलर बना, और Napoleon Napoleon ने कैसे nationalism को पूरे यूरोप में बढ़ाया। इस बात का हम लोग इस वीडियो में पूरी एकदम एक एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। तो चलिए मैं आपको स्टार्ट करता हूँ पहले Napoleon से। मैंने बोला था कि फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था 1789 में और लुई सिक्सटीन को मारकर हटा दिया गया। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, 1789 में फ्रेंच France में रेवोल्यूशन हुआ और मोनार्की सिस्टम को हटा दिया गया। लुई सिक्सटीन को मारकर अपना खुद का एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया और इस कॉन्स्टिट्यूशन में सभी को बराबरी का हक दे दे, दे दिया गया। जो पहले शोषण और अत्याचार चल रहा था, ठीक है, वो सारा शोषण और अत्याचार को ख़त्म करके बराबरी का हक दिया गया। लोगों को ये अधिकार मिल गया कि वो अपने रूलर को खुद चुन सके। इसके पहले तो चुन नहीं पाते थे क्योंकि मोनार्की सिस्टम था, राजा के मरने के बाद उसका लड़का बैठता था और कोई आवाज़ नहीं उठा पाता था क्योंकि राजा के खिलाफ बोलना मतलब मौत को दावत देना। तो इस बार लोग पूरा एक साथ आके मोनार्की को उखाड़ फेंके और अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाया और धीरे धीरे ये कॉन्स्टिट्यूशन चला। ठीक है, धीरे धीरे ये कॉन्स्टिट्यूशन चला। काफ़ी अगल बगल के जितने भी देश थे उन लोगों को भी ये लगने लगा कि France में अगर राजा को हटाया जा सकता है तो हम लोग क्यों नहीं हटा सकते हैं। हर जगह इस बात पे बहस चल गया, क्या लोगों के पास जीने का हक नहीं है? हक है, हम लोगों के पास हर चीज़ का हक है, हमें इक्वालिटी मिलना चाहिए, बराबरी का हक मिलना चाहिए, हमें लिबर्टी मिलना चाहिए, फ्रेटर्निटी मिलना चाहिए, जो कि France में हो चुका था। ठीक है, तो तो उसके बाद क्या हुआ, फ्रा France जब एक फ्रीडम पा गया, लोगों को लिबर्टी इक्वालिटी मिल गया, धीरे धीरे चल ही रहा था कि Napoleon उसको अपने कब्जे में ले लिया। अब इसको अच्छे से जानते हैं। देखिए, Napoleon शुरू शुरू में आर्मी में था, ठीक है, पर वो एक बहुत ही अच्छा लीडर हुआ करता था। जहाँ जहाँ पर गया वो जीत गया। ठीक है, यहाँ तक कि इतना पॉपुलर हो चुका था कि France के जो उस समय डायरेक्टर थे, डायरेक्टरी रूल चल रहा था पाँच लोगों का, ठीक है, उनको डर लगने लगा कि ये Napoleon धीरे धीरे इतना फेमस हो रहा है, कहीं हम ही लोग को साइड ना कर दे। तो इसलिए क्या किया, Napoleon को थोड़ा सा आर्मी दे के भेज दिया एक कंट्री के साथ लड़ने के लिए। पर Napoleon थोड़ा सा सेना लेकर वहाँ जीत गया और वहाँ पे जीता जहाँ पर जीतना काफ़ी मुश्किल था, तो और बहुत फेमस हो गया। और Napoleon खुद बोलता था कि इम्पॉसिबल वर्ड उसका डिक्शनरी में है ही नहीं, और दुनिया का कोई ऐसा काम नहीं है जो Napoleon ना कर सके। ठीक है, एक छोटा सा एक और बता देता हूँ। एक जगह गया था Napoleon अटैक करने, ठीक है, पहाड़ के उस तरफ उसको अटैक करना था, और वो गांव वाले से पता चला कि गांव कि जब भी उस पहाड़ के तरफ कोई गया आज तक राजा अपने सेना के साथ, वो कभी लौट के नहीं आया है। तो Napoleon बोला कि मैं जाऊंगा भी और अपने सारे साथियों के साथ आऊँगा यहाँ पे जिंदा, और जो उस तरफ है उसका गर्दन काट के लाऊंगा, और वो किया भी। तो इसलिए Napoleon काफ़ी फेमस हो चुका था। France में आया तो लोग उसको बहुत सम्मान दिए, ठीक है, उसका दिन पर दिन पब्लिक पॉपुलर होते होते क्या हुआ, France का एक दिन सम्राट बन गया, France का राजा बन गया, और France को फिर से किस में ला दिया, मोनार्की सिस्टम में। जो France के लोग डेमोक्रेसी में जी रहे थे, फिर से मोनार्की में ला दिया। और मोनार्की में लाने के बाद राजा बना, पर लोगों को तकलीफ ना हो इसके लिए उसने बहुत अच्छे अच्छे काम किए, और इन्हीं जो जो उसने अच्छे काम किए वो हर जगह उसने लागू किया। आपको पता होना चाहिए कि Napoleon बहुत बड़ा विजेता था, उसने Europe के बहुत सारे देशों पे विजय पाया था, जहाँ जहाँ पे वो लड़ाई किया वहाँ वहाँ पे जीता था। तो France में जो जो अच्छा काम उसने किया था वो सब जगह लागू किया। जैसे अगर आपको आज़ादी एक बार मिल जाए, बराबरी का अधिकार मिल जाए, और कोई आपका अधिकार को छीने, तो क्या आप बर्दाश्त कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो Napoleon सभी को आदत लगा दिया किसका, बराबरी का अधिकार का, आज़ादी का, और सभी देश के लोग बगावत कर दिए अपने राजा के खिलाफ। तो चलिए देखते हैं। तो पहले मैं बता दूं कि Napoleon का बहुत सारे देशों पे कब्जा था, ठीक है, और उसने बहुत सारे बातों को इम्प्लीमेंट किया। कौन कौन सा बातों को, देखिए पहले ये जानिए, ruler of France from 1799 to 1850, वो कितने साल तक था, 16 साल तक राजा बना हुआ था, ठीक है, France में। कब उसको हटाया गया, 1815, वाटरलू में। देखिए Napoleon को कोई हरा नहीं सकता था, काफ़ी सारे देशों ने मिल के Napoleon को हराया था वाटरलू में, ठीक है, इस बात को आप याद रखिएगा। और उसको हरा के उसको एक आइलैंड में, टापू में रख दिया गया, वहाँ से वो भाग कर फिर निकल आया। और इतना अच्छा लीडर, इतना बहादुर लीडर था वो कि France में जैसे ही फिर इंटर किया, जो भाग के आया था वो, सभी लोग साइड होने लगे, सभी कोई उसको देखकर सल्यूट करने लगे। और जैसे ही महल में घुसा और राजा जो गद्दी पे बैठा हुआ था वो गद्दी छोड़ के भाग गया। मतलब Napoleon इतना बड़ा पर्सनालिटी हुआ करता था France का, ठीक है। तो जानते हैं, तो इतने से इतने साल तक वो राजा था France का। उसके बाद Napoleon code, Napoleon code 1804। देखिए Napoleon एक नया कोड बनाया जिसको Napoleon code बोलते हैं, और उसने सभी पे लागू किया, मतलब कानून एक जैसा कानून। पहले France में क्या था, एक जगह से दूसरा जगह आप जाइएगा तो वहाँ सिस्टम भी चेंज होगा और वहाँ का कानून भी दूसरा होगा। तो अलग अलग कानून होने की वजह से क्या होते थे, लोगों में बहुत टाइप का भेदभाव था, आपस में लोग एक जैसा फील नहीं कर पाते थे। तो Napoleon क्या किया, एक नया कानून बनाया और वो कानून सबके लिए था, उस कानून से कोई भी बाहर नहीं था, क्योंकि लोग यूनाइट फील कर सके। और जैसे ही उसने एक सबके लिए कानून बनाया तो सभी के दिल में ये बात आ गया कि अब हम लोग एक समान है, कोई हमसे ऊपर नहीं है, अब हम लोग सब कोई क्या है, बराबर है। तो ये उसने किया बहुत अच्छा काम। फिर उसके बाद सिंप्लीफिकेशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन डिवीजन, उसने क्या किया, वो ऑर्डर देगा सेंट्रल पोजीशन से, मतलब जैसे हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्डर देता है सभी के लिए बराबरी का, तो Napoleon क्या किया, जहाँ जहाँ पे उसने जीता था वहाँ पे एक गवर्नर को बैठा दिया, ठीक है, और एक आदेश देता था और सभी गवर्नर उस आदेश को सभी जगह क्या करते थे, फॉलो करवाते थे। इस तरह एक ही राजा का आदेश सब पे चलने के कारण ये हुआ कि बहुत सारे राजा नहीं हुए और एक ही राजा का टैक्स देना पड़ता था, जो कि उनके लिए कोई बड़ा बात नहीं होता था। पहले सैकड़ों राजा हुआ करते थे। जो ज़मींदार थे, लैंडलॉर्ड थे, उन उसको भी Napoleon ने हटा दिया, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, लोगों में एक जैसा फीलिंग आने लगा, ठीक है, एक जैसा फीलिंग आया, nationalism बढ़ने लगा। तो लोग सोचने लगे कि हमारा खुद का भी एक कंट्री होना चाहिए, ठीक है। छोटे छोटे हम लोग टुकड़े में बटे हुए थे, इसीलिए हम पे इतना कष्ट था। अगर हम लोग सब कोई मिल के एक बहुत बड़ा कंट्री बना देंगे तो ये सारा कष्ट हम हमारे ऊपर से हट जाएगा, ठीक है। उसके बाद right to property for French citizen, पहले ये हक नहीं था लोगों को प्रॉपर्टी इकट्ठा करना। प्रॉपर्टी इकट्ठा करना किसके पास था, जो नोबलिटी थे, कलर्गी थे, जिनको जन्म से अधिकार मिला हुआ था, जिनको टैक्स नहीं देना पड़ता था और मज़े में ज़िंदगी जीते थे। क्योंकि जो थर्ड स्टेट वाले लोग हैं वो टैक्स देते थे और इनके पैसे से ये महल बनाते थे, ठीक है, ज़मीन में दूसरों से खेती करवाते थे, बदले में कोई पैसा नहीं देना, घर में बंधुआ मजदूरी करवाना, ये सभी कुछ करवाते थे। तो Napoleon ने इसी चीज़ को ख़त्म कर दिया और सभी को बराबरी का जब हक दे दिया तो लोग अब नया बिजनेस स्टार्ट कर सकते थे, लोग अब ज़मीन खरीद सकते थे जो पहले नहीं खरीद पाते थे। कुछ ही लोगों के पास हक था प्रॉपर्टी इकट्ठा करना, ठीक है, ज़मीन खरीदना, अब सभी लोगों को हो गया। तो लोग धीरे धीरे गरीबी के चंगुल से निकलने लगे। जो भी बिजनेस करना चाहते थे बिजनेस किए, जैसा बिजनेस करना चाहते थे फ्रीडम मिला, ज़मीन खरीदे, अपने जीवन को अच्छा बनाया।
तो इन सब चीज़ों से क्या हुआ, सभी लोग अच्छा जीवन जिए और एक, एक देश के लिए वो तैयार हुए। उसके बाद इक्वालिटी बिफोर लॉ, अब इसको नहीं, abolishment of all privilege based on birth right. मैंने बोला ना कि 98% लोगों को टैक्स देना पड़ता था और, और 2% लोगों को टैक्स नहीं देना पड़ता था, और इनको जन्म से प्रिविलेज था, ठीक है, विशेष अधिकार था। समाज में ये दिखाते थे कि हम टैक्स देने के लिए नहीं बने हैं, हम शासन करने के लिए बने हुए हैं। तो ये सारा सिस्टम हटा दिया। अब जन्म से कोई स्पेशल आपको राइट नहीं मिलेगा, जो राइट सबके पास है वो आपके पास भी रहेगा, ठीक है। तो क्या हुआ, बराबरी का जैसे ही हक मिला लोगों को तो उन्हें आभास हो गया कि अब हम बराबर हैं, बराबरी पे हैं, हम, अब हमारे ऊपर कोई भी शासन हमको दबा नहीं सकता, ठीक है। और पहले जो भेदभाव हुआ करता था वो भेदभाव भी उनके ऊपर से अब हट चुका था काफ़ी कुछ, ठीक है। Equality before law, equality before law, देखिए ये बहुत बड़ा चीज़ होता है। कानून के नज़र में सब कोई समान, एक सज़ा, एक सज़ा सबके लिए, अमीर के लिए भी वही कानून, गरीब के लिए भी वही कानून। इससे क्या होता है, लोग एक जैसा फील करते हैं। पहले ये नहीं था France में, जितने भी ऊपर वाले लोग थे, फर्स्ट फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट वाले, उनके लिए कोई कानून ही नहीं था, वो सभी कानूनों से ऊपर थे। और नीचे वाले जितने भी लोग थे सारा कानून उन्हीं पे लागू होता था, ठीक है। जिससे वो उनको क्या लगता था कि उनको देखने वाला कोई नहीं है, उन वो सिर्फ गुलाम बनने के लिए ही पैदा होते हैं। तो इस Napoleon ने इस चीज़ को ख़त्म कर दिया, सभी को बराबर पे ला दिया, ठीक है, कानून सबके लिए इक्वल कर दिया। Remove restriction on guilds in towns. और nationalism का भावना Napoleon ने कैसे लाया, जैसे इतना बड़ा अगर France है, इस जगह से इस जगह अगर कुछ बेचना है तो इस जगह से इस जगह लाने के लिए टैक्स देना पड़ेगा। फिर इस जगह का कुछ मटेरियल है, अगर यहाँ पे चावल है या आटा है, इसको यहाँ पे बेचना है France में कोई और जगह पे, तो वहाँ पे भी क्या देना होगा, उसको टैक्स देना पड़ता। तो ऐसे लगता था कि बहुत सारा कंट्री का सिस्टम है, ठीक है, अलग-अलग सिस्टम है यहाँ पे। ये सारा कुछ ख़त्म कर दिया। अब एक जगह से दूसरे जगह पे जाइए, कोई टैक्स नहीं। और पहले महंगाई इसी के कारण बढ़ता था, यहाँ से यहाँ लाना है, टैक्स बढ़ गया, उस चीज़ पे, महंगाई बढ़ गया, ठीक है। और लोग, और लोग जो सैलरी है वो कम पड़ जाता था, जिससे वो खाना भी नहीं खरीद पाते थे। नाइन क्लास में अगर फ्रेंच रेवोल्यूशन पढ़े होंगे तो आप पढ़े होंगे कि रोटी का दाम बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था और लोगों के पास पैसे नहीं थे रोटी खरीदने के लिए, तो जितने भी वोमेन्स थी, महिलाएं थी, वो रोटी के दुकान पे धावा बोल दी और सारा रोटी लूट लिया। ये क्यों होता था? जिसके पास ज़्यादा आटा है वो सप्लाई तभी करता था, इधर टैक्स बढ़ जाता था और महंगा हो जाता था। तो ये चीज़ सब ख़त्म कर दिया। अब किसी भी कोने में जाइए एक जैसा सिस्टम, जैसे हमारे इंडिया में है, एक जैसा सिस्टम आपको हर जगह मिलेगा देखने के लिए। तो लोग फील करते हैं कि ये इंडिया है, एक हम इंडियन है। क्यों? क्योंकि ये देश में हर जगह सिस्टम एक है, ठीक है। एक ही टाइप का नागरिकता मिला है, सिटीजनशिप, सबके ऊपर एक ही जैसा कानून लागू होता है, किसी को छूट नहीं है, ठीक है। रिमूव रेस्ट्रिक्शन ये हो गया। Abolishment of feudal system and the serfdom. Feudal system मतलब क्या होता है? फ्यूडल सिस्टम मतलब होता है सामंतवादी, जमींदारी, कि बहुत एक आदमी है जिसके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन है, ठीक है, और वो बहुत सारे गुलामों को उसमें काम करवाता है, ठीक है, और दिन भर उसको जानवर जैसा काम करा के एक दो वक्त का रोटी देता है और उन्हें बांध के जंजीरों में रखता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं फ्यूडल सिस्टम। ये सारा कुछ उसने ख़त्म कर दिया, अब सभी लोगों को आज़ाद कर दिया। अब जो मन में आए आप वो वैसा आप प्रोफेशन में जाइए, अपना बिजनेस स्टार्ट करिए, अब आपके ऊपर कोई शासन नहीं करेगा, सिर्फ Napoleon को छोड़ के, मोनार्की सिस्टम को छोड़ के। तो ये सारा कुछ जो France में शुरू हुआ, कानून सबके लिए एक जैसा, ठीक है, एक जगह से दूसरे जगह जाइए पूरा देश आपको एक जैसा लगेगा। तो इससे क्या हुआ, हर जगह ये बात फैल गया कि इतने अच्छे अच्छे कानूनों को Napoleon लाया है और लोग आप और इन कानूनों को आने से लोग अब एक जैसा फील करने लगे। वो 100 किलोमीटर 500 किलोमीटर दूर बैठा आदमी भी वैसा ही कानून में आता है जैसा हम आते हैं। हमको जितना हक मिला है उतना उसको भी मिला है, कोई अब ऊपर नहीं है। तो लोगों में nationalism आने लगा और उन्होंने सोचने लगे कि आपका खुद का एक कंट्री बनाएंगे और ये सब चीज़ों को वहाँ पे लागू करेंगे, जैसे Napoleon हर जगह लागू किया था, ठीक है। पर Napoleon कुछ आ, इसके साथ ही कुछ ख़राब काम भी किए। ख़राब काम ये किया, अब जैसे वो डेमोक्रेसी को ख़राब बर्बाद कर दिया और मोनार्की सिस्टम ला दिया, फिर राजा वाला कर दिया, और तीनों लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी एक ही आदमी के पास आ गए सारे पावर, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी। और उसने सेंसरशिप लगा दिया मीडिया पे कि मीडिया राजा के खिलाफ कुछ नहीं बोल सकता, और, और राजा गलत करे या सही करे, मतलब फिर से वही सिस्टम उसने मोनार्की वाला सिस्टम फिर से इंट्रोड्यूस कर दिया। पर ये मोनार्की सिस्टम पहले वाला मोनार्की से अलग था, क्योंकि यहाँ पे सभी को बराबरी का हक था। तो दोस्तों ये वीडियो हमारा यहीं तक रहेगा। इसके बाद फिर एक नया नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगा, तो तब तक आप वेट करिए। और कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट ज़रूर करिए, आपका वो अच्छा लगा तो लाइक भी करिए, दोस्तों को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना, ना भूलिएगा, क्योंकि बहुत सारे मैं वीडियो लाने वाला हूँ आपके एग्जाम के लिए एकदम सिंपल कंसेप्ट में। ओके, धन्यवाद।